पिके भुपाल से हैं जहां प्यारे मिया योन शोशन मामले में बाली का घ्रह में रह रही तीन और लड़कियों की तब्यत खराब हो गई तब्यत खराब होने के बाद लड़कियों को अस्पताल में भरती कराया गया है और प्यारे मिया योन्शोशन मामले में पांच नबालिक पीडिता है बालिका घ्रह में रह रही है और इनमें एक की मौत भी हो चुकी है नबालिक पीडिता ने 20 जनवरी को नींद की गोलियों का ये ओवरडोस ले लिया था और अस्पताल में इलाज के तुरान 21 जनवरी को उसे दम तोड़ दिया था और इसके अगले ही दिन एक और लड़की को सांस लेने में तक्रीफ और आख से खुन निकलने के करण अस्पताल में भरती कराया गया था बताया जारा है कि प्यारे मिया योन शोशन मामले में एक नबाली की रहसमे मोत के बाद कई लड़कियों की लगातार हालत ये खराब हो रही है और सियम शिवराज ने पूरे मामले की जाच SIT ने कराने के आदेश दे दिये हैं तो वहीं विपक्ष ने SIT की टीम ने अब तक लड़कियों के बयान नहीं लेने पर सवाल या निश्वान खड़े कर दिये हैं प्रदेश की मैलाओं की सुरक्षा की बात तो छोड़ी देनी चाहिए जहां एक तरफ पहली लड़की जिसको SIT के सामने बयान दर्ज करने थे नीन की गोलियां खाने की वज़े से उसकी मरत्यू हो गई वहीं आज जब SIT के सामने तीन अन्य लड़कियों के बयान दर्ज होने थे उनको भी बयान देते समय अचानक चक्कर आये उन्हें उल्टिया हुई और आखिरकर उन्हें पहले जेपी हॉस्पिटल भेजा गया और बाद में एम्स रिफर कर दिया गया कहीं न कहीं ये साफ प्रदर्शित होता है कि अफसर्शाही जो जाच की अधिकारी हैं ये सारे लोग निकम में साबित हो रहे हैं और कहीं न कहीं प्यारे मिया को बचाने का काम किया जा रहा है देखिए प्यारे मिया तो कॉंग्रेस की देन है और जिस तरह से बेहनों के साथ उन्होंने गलत किया उस पर ततकाल हमारे द्वारा कारवाई की गई इन दौर में उनका जो बंगला था वो भी जमीन उन्दाज किया यहां की भी उनकी संपत्ति करक की गई और जो घटना वहा पर दन शीलता के साथ साइटी का घठन किया सारी जाच हो रही है और जाच की दौरान दूट का दूट पानी का पानी हो जाएगा रही बात जिन बच्चियों के स्वास्त बिगड़ने की तो उनकी चिंता भी लगातार की जा रही है परंतु जो इन घटनाओं से निकली हो उनकी लिए तो वैसे भी चीज़ें बहुत दर्दनाख होती है तो इस पर दमाम जौन का रिदेने के लिए हमारे सांवधाता भौपाल से श्यालेंद्र जूड के हैं श्यालेंद्र बड़ी खबर है जहां बिजिसर के से बताया है प्यारे मिया यो शोशन केस है और जिसमे यहांब महामला सामने ही आया था कि कई कतो बनेताओं के लिए पाइडियों को पद आ, कई प्रिस्दथिने महाले क्रीन के लिए नावाली बंकियां सप्लाई करने के ओमेला था जिसमे 4 यक्तियों कि अचानक तविद के खळाव ऊजाती और इक युक्ति को कि अच्छाए कराब होने के बाद उसकी मौत हो जाती है और परीजन को नहीं सोब किते हुए सीधा प्रिशासन सब जान उसके दासनस्कार कर देता है उसके बाद जब बाकी की नावारी लड़कियों की तेवित खराब होती है तो उनको जेपी रिफर कर दिया दिया जाता है तो उनकी तेवित कराब होने के बाद उनको एम से रिफर कर दिया जाता है तो काफी गंबीर सवाल यह भी उठता है कि इसमें इसमें तमाम लोगों के यहां पे जिस्ता से बिपक्स आरो लगाती नजर आ लिए तो वह कहीं नगहीं यह चांच में सवाली निसान करा होता है कि अगली ख़बर का